हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे कि T A C B I C को लोग ऊपर रख रहे हैं और इसको देख करके बहुत सारे लोगों के मैसेज है मेरे पास कि ये क्या ठीक है और बहुत सारे लोगों के मैसेज आ भी रहे हैं रखने के। तो देखिए, ये जो वीडियो है, हो सकता है कि आपको हर एक लाइन में, हर एक पॉइंट पर आर्ग्यूमेंटिव लगे या आप लगेगा आपको कि यार ये चीज़ क्या ही बोल रहा हूँ मैं और ये क्या चीज़ें आप एक्सप्लेन कर रहे हो, ये चीज़ बिल्कुल ही कोई सेंस नहीं है। बिल्कुल आप सही कह रहे होगे और ये आपका पॉइंट अपनी जगह पर बिल्कुल सही होगा, लेकिन ये वीडियो आर्ग्यूमेंट के लिए नहीं है या फिर बहस का मुद्दा वाला नहीं है। ये जो चीज़ें चल रही हैं इस डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में और हम उसके रिगार्डिंग बात करें कि आखिर ऐसा क्यों कर रहे हैं कैंडिडेट, क्या चल रहा है ऐसा, और इसके पॉइंट को लेकर मैं कुछ बातें करने जा रहा हूँ यहाँ पर। तो प्लीज़ मैं आपसे फिर कह रहा हूँ कि हो सकता है कि आपको बहुत सारे पॉइंट्स मिलेंगे ऐसे जो बिल्कुल सेंसलेस महसूस होंगे, लेकिन आप ये कैंडिडेट से आप नहीं कह सकते क्योंकि जब वो अपने डाउट्स मेरे सामने रखते हैं, चाहे पेड में चाहे वैसे भी नॉर्मल कमेंट्स में, क्योंकि मैंने हर एक कमेंट्स का रिप्लाई करा है और जो चीज़ें निकल के आई सामने मैं वो बातें करता हूँ। देखिए मैटर क्या है, आपको इतना कुछ बोल दिए है क्या मैटर, कि जिनके मार्क्स 2800 रेंज में है, 2800 रेंज का मतलब है अकाउंटेंट वाली पोस्ट और TA वाली पोस्ट और यूडीसी वाली पोस्ट, है ना। तो उनके अगर स्टेट में सीट नहीं है या बहुत कम है, मैं एक एग्जांपल पकड़ लेता हूँ कि जैसे राजस्थान का कोई कैंडिडेट है और उसके नंबर है 560, है ना, तो उसके चांसेस बन रहे हैं कि वो डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट में अकाउंटेंट या डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन में accountant, C G D A, T A C B D T, T A C B I C, वो पता है कि ये ये पोस्टें अकाउंटेंट मिलेगी, छियालीस सौ नहीं मिल रहा है। तो अगर मान लीजिए उसके होम स्टेट में आ, सीटें कम हैं डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट की, डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन की, और सी बी डी टी का तो कोई अंदाज़ा ही नहीं है कि कहाँ क्या है, किस रैंक तक के लोग ले रहे हैं होम स्टेट को लेकर के, है ना। तो उस केस में लोगों ने T A C B I C की तरफ मूव करना शुरू करा है और बहुत सारे लोगों ने इसको ऊपर रखना चालू किया है। ये मैटर है। अब कहोगे यार ये क्या सेंस हुआ कि T A C B I C की कहानी सबको पता है। मैं देखो दूसरे पॉइंट पे लिखा हूँ कि T B C, T A C B I C में सब जान रहे हैं कि प्रमोशन स्लो है, डिपार्टमेंट एकदम सही नहीं है, ख़राब है। यहाँ तक कि जो लोग उसमें काम कर रहे हैं वो खुद कमेंट कर रहे हैं, लोग बता रहे हैं कि डिपार्टमेंट ठीक नहीं है, फिर भी लोग ऐसा क्यों कर रहे हैं कि ऐसे स्किप मार रहे हैं सीधा पोस्ट को अट्ठाईस सौ की इन पोस्टों से सीधा इस पर, है ना। और कोई मैं इमेजिनरी बातें नहीं कर रहा हूँ, ये हो रहा है, कर रहे हैं लोग, आप भी हो रहा होगा, आप भी हो सकता है कि ये कर रहे हो, तो हम उसी रिगार्डिंग बात कर रहे हैं। कोई भी इसमें आर्ग्यूमेंट वाली बातें नहीं है, कोई बहस वाला नहीं है और इस पर बहस हो भी सकती है, लेकिन हम उन चीज़ों में नहीं पड़ेंगे। सबसे पहला हम देखेंगे बच्चे, पहला कारण क्या है कि लोग ऐसा क्यों कर रहे हैं, और तो पहला कारण आपको सिर्फ निकल के आएगा कि होम पोस्टिंग का ही है।
कि होम पोस्टिंग चाहिए, बस इस कारण से लोग चाहे T A C T A C B D T हुआ, जूनियर अकाउंटेंट की पोस्ट हो गई, चाहे ऑडिटर की पोस्ट हो गई, सीधा स्किप मार करके इसमें आ रहे हैं। चाहे वो जयपुर के बंदे हैं, चाहे वो हरियाणा के बंदे हैं, चाहे वो पटना के बंदे हैं, सभी सोच रहे हैं कि अगर मेरे को इससे सिक्योर है T A C B I C से, डजेंट मैटर, सब कुछ नियम जानते हुए भी लोग इसको कर रहे हैं। पहला कारण। अब इसके पीछे मैं जब उनसे बातें करता हूँ, चाहे वो मेरा पेड ले रखे हैं, पेड में बहुत सारे भरे पड़े हैं ऐसे, और वैसे भी जब मैं रिप्लाई करता हूँ तो लोग मुझे ये बताते हैं कि देखिए सी ए जी का स्टेट का तो पता नहीं है, 200 सीटें ही हैं, और मैं मान लो पटना जाना चाहता हूँ, या मैं राजस्थान से हूँ या मैं हरियाणा से हूँ, मेरे को राजस्थान ही चाहिए, तो मेरे को कंफर्म नहीं है कि सी ए जी की सीटें आएंगी कि नहीं आएंगी, और आएंगी तो मेरे नंबर 560 ही हैं, यानी मेरे 2800 के रेंज में है, और किसी 4600 वाले ने भर रखा है तो उसके चांसेस बन जाएंगे, तो मुझे दूर फेंक देंगे। डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट की भी यही कहानी है, क्योंकि राजस्थान, जयपुर इधर वाले जोन से इनमें सीटें कम हैं आपकी। डीओटी की भी यही कहानी है, इक्का दुक्का सीटें ही हैं आपकी, मैक्सिमम सीटें साउथ इंडिया की तरफ ही हैं। तो इन स्कोर वालों को डर लग रहा है कि मेरे से जो ऊपर छियालीस सौ ग्रेड पे वालों हैं, वाले हैं, अगर वो भर देंगे, क्योंकि वो होम स्टेट वो भी चाह रहे हैं, तो फिर हम डाउट में आ जाएंगे। ठीक है, उसके बाद हम बात करते हैं कि जब मैं उनसे कहता हूँ कि फिर आप सी जी डी ए क्यों नहीं देख लेते हो, कि मैं उनसे खुद कहता हूँ ऑप्शन रखा, जब बातें होती हैं उनसे तो मैं सारे ऑप्शन उनसे बात करता हूँ, डिस्कस करता हूँ, तो मैं अपना अपना पॉइंट नहीं रखता हूँ, वो बच्चे खुद अपना ही बताते हैं कि मैंने ये ये सोच रखी है, क्योंकि उन्हें सीजीएल दिया, सब कुछ सोच रखा है, तब वो मुझसे बात करते हैं, कुछ चीज़ों में कंफ्यूज होते हैं तो वही बातें होती हैं। तो वो कहते हैं सी जी डी ए को कि देखो मेरे रैंक तो 560 है, मतलब 560 नंबर है मेरे, चाहे इतने रेंज में है, और जो 2016 में इन लोगों ने एलोकेशन किया था सी जी एल 2016 का, आप चेक, चेक करोगे चार्ट, तो पहले दिल्ली में ही करा था, और मैक्सिमम दिल्ली के बाद उन्होंने लोकल स्टेट नहीं दे करके बच्चों को साउथ में फेंक दिया, मुंबई में फेंक दिया, दूर जम्मू कश्मीर में पोस्टिंग हो गई आपकी। तो उनको फिर वहाँ डाउट है कि जो टॉपर होंगे वो तो ले लेंगे दिल्ली और बाकी लोग तो चले जाएंगे उस तरफ। और इन्होंने किया है सी जी डी ए ने, आप देखोगे कि यूपी, यूपी के बहुत सारे लड़के दिल्ली में रह के तैयारी करते हैं, और 2016 के टाइम पे तो कोचिंग का अड्डा था उस समय, वो ऑफलाइन कोचिंगें चलती थी, तो मैक्सिमम लड़कों ने पेपर दिया 2016 में उससे, दिल्ली से, सबके रोल नंबर उसी हिसाब से थे, और उन लोगों ने एलोकेशन कर दिया, और चेन्नई में काफ़ी लोग फंसे हुए हैं अभी भी, ट्रांसफ़र नहीं हो रहे हैं उनके। तो ये दूसरा उनका आर्गूमेंट ये कि यार ये भी ये है मेरा कि नहीं मिला फिर मैं उधर चला गया, तो ये दिक्कतें हैं। C B D T T A हम बात करते हैं कि आपको इस पर तो ये मिल जाएगा, और चांस भी है कि अगर राजस्थान नहीं मिला तो जयपुर में कहीं, मतलब यूपी में या फिर दिल्ली में या फिर आसपास के इलाकों में मिल जाएगा, मान लो राजस्थान का कोई बंदा है तो, या पटना का कोई बंदा है। फिर वो ये कहते हैं कि अगर मान लीजिए राजस्थान नहीं मिला और यूपी का चलो है मान लेते हैं या दूर का है, तो फिर जोन का ट्रांसफ़र नहीं है, जोन का ट्रांसफ़र बंद ही है इसमें, और कोई ग्राउंड नहीं लग रहा है, लड़कियां बहुत सारी हैं। तो ये सारी पॉइंट्स हैं ना, आप देखोगे एक तरफ से सेंस में लेके तो जैसे आप भी शुरू में लग रहा होता, मैं भी चौंक जाता हूँ कि यार ऐसा ये बंदे क्यों कर रहे हैं कि यार ऐसा। जब उनके पॉइंट सामने आते हैं तब आपको चीज़ें समझ में आती है, क्योंकि हमें अपना नहीं चलाना होता है। जो जिन्होंने पेपर दिया उनकी पोस्ट मैंने आपसे हमेशा कहा है कि आपके मार्क्स हैं, आपके नंबर है, आपकी वो है, कोई इसमें कोई फैसला ना मेरा ना किसी का ही है, ठीक है। बात करते हैं सीजीए का, फिर ऑप्शन दिया जाता है कि सीजीए के भी चांसेस हैं, तो उनके लगते हैं कि यार पाँच सौ पैंसठ है चाहे ये है, तो फिर हम बॉर्डर पे है अपना कट ऑफ के, सीजीए के, सीजीए के कट ऑफ थोड़े से ऊपर जाएगी। बहुत लोगों को ये डर लगता है कि सीजीए का कट ऑफ क्लियर होगा कि नहीं होगा। और दूसरी बात ये है कि यार ये भी गारंटी नहीं कि सारी मिनिस्ट्री दिल्ली, सीजीए की मिनिस्ट्री जो होती है रेंडम एलोकेट होती है और सभी मिनिस्ट्री दिल्ली में ही नहीं है, आपको ये भी पता है सीजीए की, तो आपको लोकल जो, तो इसका भी श्योरिटी ना लेकर के भी लोग डरे रहते हैं इसको लेकर के, है ना। तो सीजीए का लेकर ये रहता है। बाकी सीजीए में उनका श्योरिटी भी नहीं रहता, सीएजी और सीजीए का थोड़ा सा डर रहता है क्योंकि बल्क में जो वैकेंसी है वो सीजीडीए में ही है और सीबीडीटीए में ही है और सीबीआईसीटीए में ही है। अब बात करते हैं जो लोग दूसरी ऑलरेडी किसी जॉब में, ये ध्यान से समझना ये वाला बात, ये भी बहुत भीड़ है कि सपोज़ करिए किसी ने 2017 TA ज्वाइन करा है सीजीएल 17 से और वो TA अपने होम स्टेट में नहीं है, यूपी का ही बंदा है, मान लो लखनऊ का बंदा है, लखनऊ का बंदा मान लीजिए मुंबई में लगा हुआ है या कोई कहीं लगा हुआ है, तो सब ना जान रहे हैं कि अब बंद हो गया सारा ग्राउंड ट्रांसफ़र का, तो लोग सिक्योर करने के लिए CBIC में मूव करने की सोच रहे हैं। बात समझ में आई आपको? क्योंकि उनको पता है कि कैसे करके वहाँ से निकलना है, अपने होम स्टेट जाना है। अब आप एक बात फिर कहोगे कि यार ऐसा क्या दिक्कतें हैं, क्या समस्या है, तो ये मेरी समस्या नहीं है, जो लोग मेरे को मैसेज करते हैं, जिनसे मेरी बात होती है, तब उनकी जब दर्द उनका समझ में आता है कि यार हाँ कुछ बात है, जब अब हम नहीं गए नौकरी में, हम जॉब में नहीं, तो हमें वो चीज़ समझ में नहीं आ रहा है, है ना। जब चीज़ें जो जिससे गुजरता है वो वही जानता है उस चीज़ को, तो इसलिए मैं वो बातें बता रहा हूँ आपको। तो इस वजह से लोग सिक्योर करने के लिए CBIC को एकदम कंफर्म करने के लिए कि मेरे कानपुर में चाहे मेरे लखनऊ में इतनी सीटें हैं, तो अगर मैं ये स्किप मार के वहाँ जाता हूँ तो मेरे चांसेस हैं, क्योंकि अगर मैं कोई दूसरी जॉब लेता हूँ मान लो, और इन केस मेरे को फिर कहीं दूसरी स्टेट में मिल गया, फिर वही लगा रहेगा रोना कि यार फिर हमारा दूसरा स्टेट मिल गया, फिर वही होम जोन का टेंशन है। तो फिर हम एक बार जब झेल चुके हैं ये चीज़, तो क्यों ना एक बार हम चलो लो ग्रेड पे का ही देख लेते हैं, होम स्टेट का ये रहा आपका, ठीक है। तो ये दूसरी बात आपकी रही इसका लेकर के। और एक बात और देख लीजिए कि जो चौबीस सौ ग्रेड पे में आप हैं T S C B D T किसी दूसरे जोन में, और अगर आप ट्रांसफ़र कराते हो तो उनके ये भी रहते हैं कि यार खर्चे भी तो बच जाते हैं हमारे, क्योंकि बाहर रहते हो आप नॉर्मल भी आजकल के किराए लेके रहोगे आप, और मैनेज करते करते आठ दस बारह हज़ार रुपये आपके ऐसे निकल जाते हैं, और अपने घर पे रहते हो या अपने आसपास रहते हो बहुत हद तक बच जाता है पैसे, बहुत कुछ आप जो रह रहे हैं वो जान रहे हैं, आप तैयारी भी कर रहे होगे, किराए पे लेके रह रहे होगे, आपको पता है ये चीज़ें कि कितना खर्चा होता है बाहर रहने के बाद। जो लोग टेलीग्राम ग्रुप पे मैसेज कर रहे हो पर्सनल हेल्प के लिए, तो कैसे मैसेज करना है या कैसे ज्वाइन करना है, आप चाहते हो पेड ग्रुप ज्वाइन करने के लिए, क्योंकि जो लोग पर्सनल बातें कर रहे हो, जो जो चीज़ें पर्सनल मेरे से हेल्प चाह रहे हो, तो वो लोग टेलीग्राम ग्रुप का लिंक है नीचे, ज्वाइन कर लेना आप, और कैसे आप मेरे से बात कर सकते हो वहाँ पर आपको डिटेल में मिल जाएगा, तो आप ज्वाइन कर सकते हो चाहो तो आप। बाकी मैं यूट्यूब के कमेंट्स दे ही रहा हूँ और जवाब, और उसके टेलीग्राम पे दे ही रहा हूँ, कोई कमेंट मैं छोड़ता नहीं। फिर भी आप पर्सनल हेल्प चाहते हो तो आप मैसेज कर सकते हो, कोई टेंशन वाली बात नहीं है।
अब हम कुछ और पॉइंट देखते हैं यार, बहुत सारे बिंदु हैं आप, मैं अब तो यार हैरानी हूँ मैं कैसे टाइप कर रहा हूँ, कैसे लिख रहा हूँ, समझाता हूँ मैं आपको। जो गर्ल्स कैंडिडेट है, गर्ल्स कैंडिडेट में कोई पोस्ट का कोई चक्कर नहीं कि अगर आप उनको बोलो भी कि इसमें ये प्रमोशन का ये है, ये है, कुछ भी नहीं, सिर्फ होम स्टेट का है और वो जा, जायज़ भी है। मैंने आपको एक गर्ल्स वाला वीडियो बनाया भी था, तो उनका एक तरह से जायज़ भी है कि कैसे भी करके। एक दो गर्ल्स हैं ऐसी कि नहीं है ऐसा, कुछ गर्ल्स हैं कि वो ठीक है पोस्ट देखती हैं, फिर भी वो बात करती हैं कि ट्रांसफ़र ग्राउंड किसी ग्राउंड पर हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा, लेकिन फिर भी पहला उनका यही रहता है कि होम स्टेट का रहेगा, ठीक है। तो वो भी फिर जिनके कम मार्क्स हैं वो सी बी आई सी या फिर यू डी सी की तरफ जाने की सोच रही हैं। बात कर लेते हैं यू डी सी वाला मुद्दा यार, कि यू डी सी भी तो देख सकता है आदमी, क्योंकि यू डी सी में तो आपका हो सकता है कि उससे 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 तेज़ी प्रमोशन है आपका और थोड़ा सा पोस्ट भी ठीक है ऐसे करोगे तो। लेकिन यू डी सी में आपको पता है कि कुछ ही दिल्ली में, और जो कुछ दिल्ली में वो सबको पता है कि कौन सी दिल्ली में है, और जब वो कुछ वाली पता है तो आपको पता है कि जिनको दिल्ली वालों हैं, दिल्ली के लिए ही बहुत ज़्यादा लोग लगे पड़े हैं, तो हाई स्कोरर भी भर रखे हैं इसको, 570 तक वाले यू आर में भर रखे हैं इनको ऊपर यू डी सी जो दिल्ली वाली है। और बाकियों का पता है आपको साइंस एंड टेक में एक एक दो दो स्टेट में वैकेंसी है, तो फिर वही डर रहेगा जिसमें एक एक दो दो वैकेंसी लोग इसलिए भी डरे हैं कि पता नहीं आपके ना, आपके ऊपर मान लीजिए एक ही बंदा है और वो भर लिया, और मान लीजिए उन्होंने रैंक से एलोकेट कर दिया या उसको ही मिल गई, तो फिर रिस्क फैक्टर बन जाता है, इसलिए लोग इसको नहीं देखने की सोच रहे हैं, ठीक है। अच्छा, कुछ लोग के मेरे ये भी हैं आर्गूमेंट, एक दो भाई लोगों के ये थे कि अगर हम ऑडिटर वाली पोस्ट ले लेते हैं, मान लो सी जी डी मैंने ले ही लिया, और मान लीजिए आप, और मैं मान लीजिए कोई अकाउंटेंट वाली पोस्ट ले लिया मैंने, और अगर मान लीजिए कि मैं डबल ए ओ नहीं बन पाता हूँ, यानी मैं एस ए एस का एग्ज़ाम नहीं क्लियर कर पाता हूँ और मैं डबल ए ओ नहीं बना, तब मैं उसके बाद सीनियर ऑडिटर ही बनूंगा छः सात साल बाद के आपके, ठीक है, छः से सात साल लग जाएंगे बनने में, और सीनियर ऑडिटर में बस ग्रेड पे का ही इम्प्रूवमेंट होगा, ठीक है। तो कहने का मतलब ये कि टाइम तो इसमें भी निकल जाएगा अगर मैं डबल ए ओ नहीं बनता हूँ तो, एक उनका ये कहना था। और रही बात कि जब प्रमोशन अगला बढ़ेगा आपका सीनियर ऑडिटर का, तो ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ेगा अगर आप होम स्टेट CBIC में हो। उनका ये कहना था कि थोड़ा बहुत सैलरी का आएगा आठ दस बारह हज़ार का, दस हज़ार का, अगर हम वो अपने स्टेट में रहते हैं तो हम अपना वो मैनेज कर लेंगे, वो पैसा वहाँ बच जाएगा। और दूसरा उनका ये कहना था कि कि अगर मान लो डबल ए ओ बन भी गए और अड़तालीस सौ ग्रेड पे मिल गई, फिर ट्रांसफ़र हो जाएगा, और डबल ए होते ही ट्रांसफ़र मान लीजिए आपके होम स्टेट नहीं हुआ, कहीं दूसरी जगह हो गया, और एक तो फील्ड का काम है, तो बात वही पड़ जाएगी जो होम स्टेट वाला मुद्दा था वो तो ख़त्म ही हो जाएगा। डबल ए ओ बनने के बाद वो बेनिफिट नहीं रहेगा जिनको होम स्टेट वाला ही बात है आपका। तो ये उनका पॉइंट है आपका। बात कर लेते हैं कि बहुत सारे लोग हैं जिनको सी जी सी जी एल है, यहाँ पर सी जी एल नहीं है, सी जी एल दो हज़ार उन्नीस की बात करें तो सी जी एल दो हज़ार उन्नीस नहीं क्लियर करा हुआ या उनके स्कोर ज़्यादा अच्छे नहीं है सी जी एल में। तो ये सी जी एल उन्नीस का मैटर क्यों उठ के आया? तो जिनके सी जी एल उन्नीस क्लियर है उनको फास्ट ज्वाइनिंग चाहिए ताकि जल्दी ज्वाइन कर लें, ताकि अगर उनके उन्नीस में अच्छे नंबर हैं तो वो लोग अच्छी ग्रेड पे के लिए जॉब की सोच रहे हैं, सीट वेस्ट नहीं करेंगे।
एक अच्छी ग्रेड पे की तरफ देखेंगे। ग्रेड पे अच्छा हर एक आदमी चाहता है अपने से उस जॉब से अच्छी जॉब, बाकी वो लोअर ग्रेड पे नहीं देखेंगे। अगर मिलता है तो अच्छी बात है, नहीं जाएगा तो वो नहीं जाएगा, ठीक है। और जिनके नहीं क्लियर है वो सोच रहे हैं कि कोई दिक्कत नहीं, अब लेट हो ही रहा है तो हम होम स्टेट ही ले लें, दो तीन महीना ही सही, जबकि पता है कि ज्वाइनिंग डिले से होती है, है ना। इसका सी बी आई सी का ज्वाइनिंग देर, देर, देर से होता है। और कुछ लोग का ये भी कहना है कि चलो सी बी आई सी में जो ये प्रमोशन का रूल है, ये जो नियम है प्रमोशन का कि दस साल में बन रहे हैं, इससे काफ़ी बड़ा एक डिपार्टमेंट है आपका सी बी आई सी और काफ़ी बड़ा कैडर है, इसके काफ़ी लोग इससे अफेक्टेड है, है ना। और काफ़ी यूनियन मतलब यूनियन इस पर काफ़ी कुछ कर रही है, केस वेस चल ही रहे हैं। तो अभी ये कोई गारंटी नहीं कि आप दस साल ज्वाइन रहोगे तो दस साल तक ये नियम रहे ही। कुछ लोगों के ये अपने पॉइंट है कि हो सकता है कि आगे जाकर के ये नियम बदल जाए, या इतने सारे लोगों के दिक्कतें हैं, सब फंसे हुए हैं, सभी लोग निकले, कुछ लोग तो रिज़ाइन, आप पढ़ोगे न्यूज़ कभी सर्च करना तो 2000 लॉकडाउन के टाइम पर कुछ लोगों ने रिज़ाइन देने के लिए कोलकाता कर्नाटका रीजन में कई एक्साइज इंस्पेक्टर थे, उन्होंने रिज़ाइन देने की तक बात करी थी। कुछ फैमिली है उनकी, मतलब वाइफ कहीं और है, वो है, हस्बैंड कहीं और है, ये न्यूज़ आपको मिल जाएगा सर्च करोगे तो ऐसे मिलते हैं। तो काफ़ी लोग हैं, जब आप देखोगे, मैंने बताया कि ट्विटर पे हर बार ट्रेंड करता रहता है कुछ दिनों पे कि इनका ये मैटर कि चेंज न्यू रिक्रूट, ये जो रिक्रूटमेंट रूल है इसको चेंज करा जाए, तो इस पर चल रहा है। कहीं मान लो आगे जाकर चेंज हो गया ये और प्रमोशन फास्ट हो गया T A C B D T की तरह, उनका ये कहना है, तब तो फिर ये ठीक हो जाएगा। तो ये सारे आर्गूमेंट हैं जो लोग ये कर रहे हैं और जो लोग ये सोच रहे हैं बच्चे, तो उनका अपना पॉइंट है, वो मैंने बस पॉइंट रखा है। अब आपको हर एक लाइन में हर एक जगह पर आर्गूमेंट हो सकता है, तो वो करने का वो नहीं है। जिनके नंबर हैं उनके फैसले हैं, हम आप कुछ नहीं कर सकते। और लोग मुझसे पूछते हैं तो मैं भी ऐसा नहीं कि मेरे कहने पर आप ये भर देते हो वो भर देते हो, हम सिर्फ, और मेरा कोई वो भी नहीं, मेरा तो बस ये है कि जो आपको जिसमें कन्फ्यूज़न है हम थोड़ा उसमें देख लेते हैं कि चीज़ें क्या बेटर रहेगी, क्या आप, आपके वो है, क्या आपकी प्रेफरेंस है, सब उस पर बात होती है। कोई नहीं, देख लीजिए, बाकी आपके जो भी हैं देख लीजिए डाउट। सी जी एल दो हज़ार उन्नीस वालों के लिए कल या परसों से चीज़ें स्टार्ट हो रही हैं, टेंशन मत लीजिएगा आप, ठीक है। चलिए, कोई दिक्कत, कोई डाउट है तो कमेंट में लिखिए।